जब एक व्यक्ति एक परिवार में रहता है तो उसकी सोच कि वो अपने परिवार तक सीमित रहती है वो अपने बच्चों के विशह में सोचता है अपने मा के विशह में सोचता है अपने पतनी के विशह में सोचता है अपने मकान के विशह में सोचता है अपने दुकान के विशह में सोचता है होने वाली धन के आय के विशय में सोचता है वही व्यक्ति जब एक सामाजिक हो जाता है मंदिर जाने लगे समाज से जुड़ जाए मंदिर के हर कारिक्रम में हिस्सा लेने लगे तो फिर वो समाज के विशय में सोचने लगता है कि समाज का कैसे उत्थान हो आएं, कैसे बेदी अच्छी बने, कैसे मंदिर अच्छा बने, कैसे मंदिर में अच्छे से अच्छा काम हो, उसकी सोच परिवार से बढ़के थोड़ी सी मंदिर तक आजाती है, वही व्यक्ति यदि पारिशत बन जाए, तो फिर वो अपने महले की विश्रय में सोचने लगत है, कि मेरा महला कैसे अच्छी बने, कैसे बढ़ियां बने, उसमें रहने वाले लोगों को कैसे सुख मिले, उनकी परिशानिया कैसे दूर हो, अब वो महले तक आगया, वही व्यक्ति यदि विधायक बन जाए, तो फिर वो अपने जिले के विश्रय में सोचता है, उस करने की सोचता है, कि कैसे इनका अच्छा हो, और कोई गड़वड हो जाती है, तो उसे दवाने का प्रियास करता है, जैसे परिवार में रहता है, और उसके बच्चे में कोई कमी हो, तो उसे दवाने का प्रियास करता है, यदि अपनी लड़की लड़ रही हो, और उसकी आ अपना बेटा बोतल में शराब पी रहा हो तो कहींगे पानी पी रहा है और दूसरे का बेटा पानी पी रहा हो तो क्या कहोगे शराब पी रहा है यानि दूसरों की कमी उगारते हैं और अपनी कमी ढाकते हैं जब वही व्यक्ति सामाजिक हो जाता है तो समाज के गुणों को उगारता है और समाज की कमीओं को ढाकता है वही व्यक्ति जब महले का हो जाता है तो महले की कमी ढाकता है और मह महले की कमी उगारता है, वो महले वाले तो बहुत खराब है, बहुत लड़ाकू है, उस महले वाले उसका पारिशन बहुत खराब है, वो बहुत खराब है, यानि दूसरे में कमी नजर आती है, जिसको हमने अपना समझा है, बस उसी में गुन है और बांकी तो सब बेकार है, वही व्यक्ति जब बिधायक बन जाता है, तो अपना जिला सबसे बढ़िया है, मा की सब बेकार है, ठीक है ना? अब वही व्यक्ति दी मुख्ध मंत्री बन जाए, तो अपनी स्टेट के विशय में सोचता है, अपनी राज के विशय में सोचता है, हर जिले के विशय में सोचता है और उस राज को अच्छे से अच्छा बनानी का प्रयास करता है अब वो पूरे श्टेट का हो गया और वही व्यक्तियती प्रधानमंतरी बन जाए अरे बोलिए न फिर पूरे देश के विशय में सोचता है कि कैसे भला हो लोगों का, कैसे समस्याएं दूर हो, कैसे हमारे बच्चे आगे बढ़ें, कैसे देश की उन्नती हो, कैसे देश आगे बढ़ें, अब वो देश के विशाय में सोचने लगा, और वही व्यक्ति, यदि विश्व की जो संस्था है, उसमें शामिल हो जाए, तो फ कैसे पूरे देश में हर देश को हर चीज मिले, फिर वो उस में सोचने लगता है, अब इनका सोचने का कारण क्या है, इनका दायरा सोचने का क्यों बढ़ा, पद, पारिशत का पद मिला, तो महले के लिए सोच रहा है, विधायक का पद मिला, तो जिले के लिए सोच रहा है मुख मंतरी का पद मिला, राजपाल का पद मिला, तो एक स्टेट के लिए सोच रहा है प्रधान मंतरी का पद मिला, तो देश के लिए सोच रहा है और विश्वी की संस्था का पद मिला, तो विश्वी के लिए सोच रहा है उसमें कारण क्या है पद, जिम्मेवारी, क्या है जिम्मेवारी, जिम्मेवारी आगए, अब महला यदि ठीक नहीं रहेगा तो मेरी बुराई होगी, लोग मुझे बुरा कहींगे, दुबारा पारिशत नहीं बनाएंगे, दुबारा मुझे बिधायक नहीं बनाएंगे, इस इसलिए काम करता है इसलिए मेहनद करता है किसके लिए पद के लिए किसके लिए पद के लिए ठीक है अब यही बात भगवान महवीर हमारी सोच को कैसे बढ़ा करते हैं अब हमें ना तो पद की जरूरत है ना जिम्मेवारी की जरूरत है बिना पद और बिना जिम्मेवारी के क्या सोच बढ़ी हो सकती है बहुत मश्किल है बहुत मश्किल है जो धर्म की गहराई में घुसा है वो ही इस बात को समझ पाएगा बाकि लोग इस बात को समझ ही नहीं सकते है कि पद मिला नहीं जिम्मिवारी मिली नहीं यहां तो एक माता-पिता की सेवा करवानी हो तो कितावें छापनी पड़ती है कि माता-पिता के क्या करतव्य है कवियों को कविताइं बनानी पड़ती है कि बच्चों के माता पिता के प्रती क्या कर्तव्य है कितने साहित लिखे गए कि माता पिता कैसे बच्चों की सेवा करें या बच्चे माता पिता की कैसे सेवा करें कितना लिखना पड़ा तब कहीं वो घर के जिन ने जनम दिया है जो साथ रह रहे हैं उनके कर्तवे निवहाने के लिए साहित लिखना पड़ता है पारिसद और ये तो फिर वो जनता करवा लिती है नहीं करोगे तो डंडा मारेगी इसलिए कर रहे हो लेकिन इन सब चीज के बिना भी क्या हमारी सोच बड़ी हो सकती है अरे बोलिये न क्या हम सारी दुनिया को अपना मान सकते हैं क्या हम समस्त जीवों को अपना मान सकते हैं मानाव को नहीं, मात्र मानाव को नहीं प्राणी मात्र को क्योंकि प्राणी मात्र मतलब एक इंदरी, दो इंदरी, तीन इंदरी, चार इंदरी, पंचेंदरी इसमें सारा संसार में जितने जीव हैं वो सारे आ गए इसमें नार्की भी आ गए, इसमें देवता भी आ गए इसमें ब्रक्ष भी आगए, इसमें अगनी भी आगए, इसमें धर्ती भी आगए, इसमें लटक, चुआ, इल्ली भी आगए, इसमें मच्छर, मक्खी, कीट, पतंगा भी आगए, इसमें तुम्हारे चीटी, खटमल, जुआ, आदी भी आगए, इसमें तुम्हारे पंचेंद तरी जो गाय, बैल, घोड़ा, यह हांस, यह बतक, यह सब आगए इसमें, क्या इन सब को अपना मान सकते हो? अरे बोलिये न, है कोई सोच ऐसी, कि जिससे हमें कुछ मिलना ना हो, और उसके बाद हम उनको दें, उनके प्रती सोचें, उनके प्रती भाव रखें, क्या यह सोच हो सकती है? अरे बोलिए न यहां तो इतनी सोच नहीं है कि जो उनके लिए कर रहा है वो उनके लिए करें वो एक लाइन सुनिए न हम न सोचे हमें क्या मिला है हम यह सोचें किया क्या है अरपन फिर से सुनो हम न सोचें हमें क्या मिला है हम यह सोचें किया क्या है अरपन फूलिक खुशियों के माटें सभी को सबका जीवन ही बन जाए मधुवन अपनी करुणा का जलतू बहादे करे दे पावन हरेक मन का कोना हम चले नीके रस्ते पे हमसे भूली कर भी कोई भूली होना इतनी शक्ति हमें दे न दाता मन का विशिवा से कम जोरे होना जब तक हमारी सोच बड़ी नहीं होगी जब तक हम दूसरे के दुख के विशह में ने सोचेंगे जब तक सामने वाली ने हमें क्या दिया है इस बात का मूल नहीं पता होगा इस बात की कीमत नहीं पता होगी तब तक आप किसी के लिए कुछ नहीं कर सकते हो कुछ भी नहीं कर सकते चाहे वो घर के माता-पिता क्यों ना हो जो अपने माता-पिता के उपकार की कीमत नहीं जानता है वो औरों की उपकार की क्या कीमत जानेगा आप क्या सोचते हो मच्छर आपके उपकारी नहीं है अरे बोलिये न वेग्यानिकों ने शोध में निकाला है कि मच्छर जब आपको काडते हैं तो उनके अंदर कुछ चीज ऐसी होती है जो तुमारे स्वास्ति के लिए अच्छी होती है और कुछ मच्छर ऐसे होते हैं गंदगी वाले मच्छर कुछ ऐसे होते हैं कि उनकी गंदगी यदि आपके अंदर चली जाए तो आप बीमार हो जाते हो साप है साप के अंदर जहर है कि नहीं है अरे बोलिये ना साप के अंदर जहर है ना अब वो जहर अच्छा है कि खराब है आपके लिए अब वो जहर आपके लिए अच्छा है ये खराब इसकी बात तो सोचो पहले यदि उस जहर की दवाई बनाईती जाए तो जो कीमो थेरेपी है वो क्या है वो कीमो थेरेपी के माध्यम से वो साप का जहर इंसान को चड़ाया जाता है और उस जहर से कैंसर का इलाज किया जाता है अब बताइए वो जहर खराब है या अच्छा तो साप तुम्हारे काम का है की नहीं साप ने मनुष पर उपकार किया की नहीं किया हाथी मनुष पर उपकार करता है कि नहीं करता है, घोडा मनुष पर उपकार करता है कि नहीं करता है, और जो बैल आ दिये हैं वो मनुष पर उपकार करते हैं कि नहीं करते हैं, यानि इस दुनिया की एक एक चीज है, हवा, हवा को क्या समझते हो, ये भी जीव है, वायू का क्या आप रह सकते हो नहीं रह सकते हो क्या आप अगनी के बिना रह सकते हो नहीं रह सकते क्या आप धर्ती के बिना रह सकते हो नहीं रह सकते क्या आप पेड़ पौधों के बिना रह सकते हो नहीं रह सकते क्या आप जल के बिना रह सकते हो नहीं रह सकते इस जीवन को जीने के लिए अनंत जीव अपना खुद का घाद करते हैं तब कहीं जाकर तुम्हें जीवन मिलता है अनंत जीवों ने अपना जीवन खतम किया तब तुम्हें ये जीवन मिला और इस जीवन का तुम क्या उपयोग कर रहे हो इस जीवन से केवल संसार के भोग ही भोग रहे हो या इस जीवन से कुछ आत्मा की, ज्यान की, सेवा की, वैयवरत्ती की उपलब्धी भी कर रहे हो जब इतने जीव हमारे लिए काम करते हैं तो क्या हमें दूसरों के लिए काम नहीं करना चाहिए? अरे बोलिये न, करना चाहिए, है न? तो अभी जो लाइन चल रही है, सम्यक दर्शन जो बताया है भगवान महवीर ने कि सम्यक दर्शन, दर्शन का मतलब होता है देखना वो सम्यक का मतलब होता है जैसा है वैसा देखना यदि आपके पास में सम्यक दर्शन है, सम्यक दर्श्टी है देखने की, गुण को अलग और दोशों को अलग, उपकार को अलग और अपगात को अलग, यदि ये दर्श्टी है आपके पास देखने की, तो आप इस जीवन को बहुत अच्छा बना लोगे, और यदि ये आया है कि एक बूंद, जल की एक बूंद में 36,450 जीव होते हैं, कितने जीव? 36,450 जीव, त्रस जीव, दो इंद्री से पंचेंद्री तक, इंद्रियां तो पता है न कौन से होती? इशपर्शन, रसना, घ्रान, चक्षो और कर्ण, आपके पास कितनी है? पांच, आपके पास है क्या? अरे बोलिये न, बड़े पुर्णियात्मा है, जिनके पास में ये पांच इंद्रियां और मन भी होता है, वाकि चीटी के पास 3 इंद्री है, मच्छर के पास 4 इंद्री है, लट के पास 2 इंद्री है, है न? तो ऐसे 5 इंद्री तक के जीव होते हैं, तो एक पानी में तरस जीवों की संख्या कितनी होती है? 36,450 ये भगवान महवीर ने बताया है, और जब उस जल को छानते हैं कपड़े से, और जो उसमें जीव बचे कपड़े में, उसे वापस जल में पहुचा देते हैं पानी डाल करके, तो पानी के जीव पानी में पहुच जात है, आज वैग्यानी कहते हैं ना पानी को फिल्टर करके पियो, पानी में वैक्टीरिया होते हैं, कहते हैं ना वो उसमें मार देते हैं, वो मार करके फिल्टर करते हैं, और भगवान महवीर चान करके, जल के जीव जल में पहुचा देते हैं, और जो छना हुआ पानी है, व तो आज तक कितने जीवों की हिंसा कर दी, कितने जीवों को मार दिया, कितने जीवों को सता लिया, क्या केवल सताने के लिए जन्मे लिया है, किसी को सुख देने के लिए जन्मे नहीं लिया है, नहीं, मेरे माध्यम से, जितना कम से कम दूसरे जीवों को दुख पहुंचे, म नम्यक धरशन का जो 5 पाचवा अंग है उप गुहन अंग उसमें यही बताया है कि निज कुण अरूपपर ओगुण ड्हाके क्या करना है है अपnity अपने कुणों को छिपाना है और दूसरों के अवगुणों को छिपाना है क्या करना है अपने गुणों को छीपाना है और दूसरों के अब गुणों को छीपाना है करते क्या हो अरे बोलिये न अपने गुण ना भी हो तो भी शुरू हो जाते हाँ मुझे ऐसा आता है मैं ऐसा कर लेती हूं मैं ऐसा करती हूं नहां भी आता हूं तो भी शुरू हो जाते हैं और दूसरों को आता है, मैं पता है उसके बच्चे के 90 परतितत आये ना गधा है गधा पैसा दे के करवा लिए होंगे वो पड़ता थोड़ी है और बोलिये ना हमेशा दूसरों की कमिया नजर आती है और अपने गुन नजर आते हैं, यह आँख है ना, आँख, दूर का देखती है, कोई भी चीज है, दूर है तो नजर आएगी, अब इसी वस्तु को आँख के पास ले आओ, देखेगा, नहीं देखेगा, यह आँख दूर से कमिया ही देखती है, गुन नहीं देखती है, लेक निखने वाली आँख निए, देखने वाला मैं हूं, मैं कौन आत्माzd, आँख नो अचंग का इसàng मशीन going का मुझे bears, उसने दिखा दिखा दिया यह ह हराा रंग है, तो हरा हैलाल है तो लाल है , पीला है तो पीला है, उसका काम किवल दिखाने का है अब उसके पीछे जो देखने वाला है वो उसमें क्या देख रहा अरे लाल बहुत खराब लगता है हरा बहुत बढ़िया है अरे नहीं हरा बहुत खराब लगता है लाल अच्छा लगता है ये जो करने वाला है न ये आत्मा है जो हमेशा दिन भर दूसरों की कमी, दूसरों की बुराई, दूसरों की निंदा, दूसरों की चुगली, दूसरों को लडाने का, भिडाने का, यह जो सारा काम कर रहा है, जब तक सम्यक दर्शन नहीं होगा, तब तक हमारी सोच बड़ी होने वाली नहीं है, निज गुण अर पर अगुन नहांके, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप पुछो ना, अरे पुछिये ना, जोर से पुछिये ना, हाँ, रोज प्रती दिन नए जनों की, जिनको तुम जानते हो, उनकी पाँच प्रसंसा करनी पड़ेगी, यानि एक वेक्ति में पाँच गुन होंग तो उनके पाँच गुनों को, भैसाब, आपकी अंदर बोलते बहुत अच्छा हो, आपका ज्यान बहुत अच्छा है, आपका ये काम बहुत अच्छा है, रोज पाँच लोगों की प्रसंसा करो, क्या करना है, नियम ले लो, कि पाँच लोगों की प्रसंसा करेंगे, और य आती है, सबसे जादा बुरे वो ही है, ऐसा नहीं करते हैं, तुम हमारे लिए, ऐसा नहीं करते हैं, आज कल के बच्चे, तुम अच्छी मम्मी नहीं हो, तुम अच्छे पापा नहीं हो, मुझे मोबाइल नहीं दिलवाते हो, मुझे कपड़े नहीं दिलवाते हो, अपने मम् तो सबसे पहले किसकी प्रशंसा करनी है मम्मी पापा की उसके बाद घर में कौन है भाई बहन और भी जने होंगे फिर उनकी प्रशंसा करो उसके बाद उनकी प्रशंसा करना है जिन से तुम्हारी लड़ाई है बोलिये हाँ या नहीं उनके अंदर गुण होंगे की नहीं होंगे गुण तो हर वस्तू में है हर चीज में है यदि गुण से रहित दुनिया की कोई चीज है यह नहीं है एक दिन मैं बैठी थी गर्मी के दिन थे छट पर बैठी थी थोड़ा सा गले में कफ आया तो किनारे में मैंने निकाल दिया कफ निकालके मैं आगी थोड़ी दूरी बैठी थी अचानक मेरी नजर उस तरब गई तो चीटियां लग गई उस पर क्या लग गई चीटियां और थोड़ी देर में ची दोश वाली चीज है कि गुण वाली चीज है तुम्हारे लिए दोश वाली होगी क्योंकि दोसगराही दरष्टी है एक चीज एक के लिए अच्छी होती है और एक के लिए बुरी होती है चीज ना तो अच्छी है ना बुरी है तुम्हारे लिए अनकूल है तो अच्छी है और प्रतिकूल है तो बुरी है तुम ना बुरी कहो ना अच्छी कहो तुम कहो चीज चीज है मुझे अधिकार नहीं है कि मैं उसकी निंदा करू मुझे अधिकार नहीं कि मैं उसकी बुराई करू चीज चीज है, रंग रंग है रंग तुम से नहीं कहता कि तुम मुझे पसंद करो या तुम मुझे बुरा कहो लेकिन जीव, राग और द्वेश करके अपने पाप कर्मों का बंध पूरे दिन करता रहता है अच्छा जब पाप कर्मों का बंध होगा तो यह फल किसको भोगना पड़ेगा अरे बोलिये न अच्छा यह तो बड़े समस्थार लोग बैठे है तो भे प्रवचन रहने दूँ अब इतनी समस्थार आई गए है कि हम करेंगे तो हम भरेंगे जो बोएगा वही पाएगा जो बोएगा वही पाएगा तेरा किया आगे आएगा सुख दुख है क्या फल कर्मों का जैसी करेनी वैसी भरेनी जैसी करेनी वैसी भरेनी जब पता है तो इस संसार से फूल फूल चुनलो और काटे काटे छोड़ दो सामने वाले की कमी देख करके जैसे धोबी है धोबी का क्या काम होता है अरे बोलिये न कपड़े धूना काम नहीं हो तो मेल धूना काम होता है कपड़े का मेल निकाल लेता है और साफ कपड़ा दे देता है अब हमने सामने वाले की कमियां देखी तो हमने क्या देखा अरे बोलिये ना सामने वाले की कमियां देखी तो हमने क्या दिखा मेल दिखा और हमने सामने वाली की कमिया उसको बता दी कि भई तो दूर कर ले तो हमने क्या धोया वो एक वो दो लाइने आती न पहले पढ़ी है जल बिन साबुन बिना निर्मल करे सुभाय रहिमन निंदक नियरे राखिये क्या है निंदक नियरे राखिये आंगने कुटी छबाय बिने पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाय यदि कोई हमारी कमी बता रहा है तो समझना कि वो बहुत बड़ा शुब चिंतक है हमारा लेकिन सहन नहीं होती कोई बता तो दे कमी तू अपनी देख मेरी मैं देख लोगी तू जान अपनी मैंने पड़ लोगी मुझे मत बताया कर मेरी कमी मैं जानती हूँ मैं कैसी हूँ तू मेरे से ज़्यादा खराब है बोलिए कोई अपनी कमी सुनना बरदास्त करता है नहीं करता है कोई मूर्क होगा लेकिन कोई मूर के कह दे तो सहन नहीं करेगा नहीं कर सकता है क्यूं मान कशाए ऐसा क्यूं हो रहा है मान कशाए के कारण यदि भाव कोमल हो विनयवान हो भाव निर्मन हो तो हाँ भैसाव आपने ये बात बताई आप हम आगे से ध्यान रखेंगे अब नहीं करेंगे यासा ठीक है आपने बहुत अच्छा हुआ बता दिया मुझे यदि आप नहीं बताती तो मैं गल्ती हमेशा करती रहती ऐसा भी हो सकता है और कोई कमी बताए तो अपने बच्चे को देख मेरे बच्चे की कमी मत बताया कर हाँ आजकल कोई किसी के बच्चे की कमी बता दे कि बहन जी यह आपका बच्चा नहीं वहाँ लड़ रहा था और वहाँ पर खूप लड़ाई भड़ाई कर रहा था ठीक है ठीक है मैं देख लूँगी तो अपने बच्चे को देखो वो भी लड़ता है कोई अपने बच्चे की भी कमी नहीं सुनना चाहता है हाला कि जो सम्यक दर्शन अंग है वो तो यह कहता है कि किसी की कमी देखो मत अपनी कमी देखो और दूसरों के गुण देखो मेरी भावन में परते ना गुणी ग्रहनी का भाव रहे नीत द्रश्टी न दोशों पर लेकिन होता ग्या है दोशे ग्रहनी का भावी रहे नीत द्रश्टी न गुणों पर जावे बोली यह ऐसा होता है कि नहीं होता है हैं अज सम्यक दर्शन प्राप्त हो जाए तो जैसा है वैसा दिखता है जैसा है वैसा दिखने लगा वैसा जान लिया वैसा मान लिया वस धरम आ गया और धरम है क्या जो चीज जैसी है उसको वैसा जान लिया वैसा देख लिया वैसा मान लिया देख भाल कर चलो क्या कहा देख सम्यक दर्शन भाल कर, जान कर, समझ कर, सम्य ज्ञान, चलो चारित्र देख भाल कर चलो, सम्य दर्शन, सम्य ज्ञान, सम्य चारित्र इस तरह से अपने जीवन में एधि धर्म आ जाए तो हमारी सोच बड़ी हो जाती है फिर हम केवल अपने परिवार के लिए नहीं अपने देश के लिए नहीं, अपने विश्वे के लिए नहीं, मानव मात्र के लिए नहीं हम प्राणी मात्र के लिए सोचना शिरू कर देते हैं कि मेरे कारण से चीटी न मर जाए, मेरे कारण से ये मच्छर न मर जाए मेरे कारण से किसी को कष्ट ना हो जाए पर उसकी भावना ऐसी हो जाती है जिसकी इतनी बड़ी सोच हो गई है क्योंकि इंसान सोच से ही बड़ा होता है और सोच से ही छोटा होता है उसकी हाइट से कुछ नहीं हो रहा है उसकी हैल्थ से कुछ नहीं हो रहा है वो बड़ा और छोटा वो यहां से होता है अरे बोलिये न तो मेरी बात आपकी समझ में आ गई ठीक है चलिए फिर बंद करूँ मैं आप लोग बड़े धर्मात्मा हैं बड़े ज्ञानवान हैं बड़े समझदार हैं है न कितनी शांती से सुना इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है तो सम्मेक दर्शन का पांच पांगे कौन सा हुआ उपगुहन इसकी कहानी मैं कल बताऊंगी आपको जो शास्त्र में कहानी आई है और जो जिनेंदर भक्त सेठ है इसे उपगुहन अंग में प्रसिद्ध हुआ है कि किसी दूसरे के दोश वो कहां तक छिपा सकता है इसकी कहानी मैं आपको कल बताऊंगी है न रिस्तों में नानी का मंदिर में जिनवानी का और कल सुनाने वाली कहानी का बड़ा ही मात तो है चावल में चुनने का बुनाई में बुनने का प्रवचन को बड़ी शांती से सुनने का जारकंड जारकंड में कहां से हो बोकारो अच्छा इस्टील सिटी अच्छा ट्रेन में किटी का घर में बेटी का और आने वालों में जारकंड बोकारो इस्टील सिटी का बड़ा ही महत्ता है बरेली अच्छा निकालने में रैली का तेल निकालने में तेली का और जुमका वाली बरेली का जाजपूर बाजपूर अत्राखन अच्छा गानी में सुर का नत्य में नुपूर का और आने वाला में उत्राखन बाजपूर का बड़ा ही महत्ता है माताजी गुना का अनाज में चना का पेड में तना का और आने वाला में गुना का बड़ा ही महत्ता है खेत में खाद का नहीं होने में बिवाद का और आने वालों में TMU मुरादावाद का बड़ा ही मात्त है मुरादावाद से सुरेश जी की जो TMU विश्विद्याला है हमारे वहां से स्रीमती अंकिता जी फीजियो थेरेपिस्ट और उनकी शिश्याएं आज यहां पर आई हुई हैं और आपके भक्ति और सेवा अनुकर्णी हैं आपका धर्म के प्रति समर्पन और आपकी सोच बहुत उची है आपकी यह सोच और आगे बढ़े इश्य शुब भावना से सबको बहुत-बहुत मंगल आशिर्वा चार तीर्थों की यात्रा करते हुए आ रहे हैं और मुनिसुब रतनाद भगवान की कृपा थी कि हमें हर जगे प्रतम अभिशेक और शांतिधारा करने का सवबागे प्राप्त हुआ तो हम यही एक्षा लेके आये थे आज भी हम मुनिसुब रतनाद भगवान के चरणों में प्रतम अभिशेक और शांतिधारा करेंगे अभी हमने चानखेडी में की बिजॉलिया जी में भी की आवा जी भी गए हम लोग और आज हम यहां भी अभिशेक और शांतिधारा का सोच के आये थे और बगवान का आशिरवात था कि हमें प्रदम अभिशेक और शांतिधारा करने का सवभागय मिला और हमारी इक्षा है कि हम आज भी रुक रहे हैं तो यदि कला में ये सवभागय प्राप्त होता है तो हम कोशिश करेंगे कि कल भी हम करें बहुत अच्छा चेत्रे जरूर आईएगा लास्ट टाइम में थोड़ा लेट हो गया था तो भाव बनायते कि दुबारा आएंगे तो शांतिधारा करेंगे आपके माद्यम से बहुत अच्छा अभिशेक शांतिधारा करने मिली बनायते जी बहुत ही सुन्दर शेत्रे प्रयास करेंगे हर वर्ष हम यहां जरूर आएं आज हम लोग का बहुत सौभाग का दिन है कि हम सभी को माता जी के शानित में भगवान का अभिशेक करने का सौभाग के प्राप्त हुआ हम यही कामना करते हैं बड़े बाबा से कि हर साल हम इस छेतर पर आएं और भगवान के अभिशेक को शांतिधारा करें माता जी के चर्णों में उन्दमी उन्दमी माता जी हम पहली बार जाजपुर दस्टन करने आया है हमारे भाव बने जो हमने जिन्वानी माता मंदिर बन रहा है उसमें बोली का श्रयोग मिला आपका बहुत-बहुत दन्योग एक बार यहां जो आ गया स्वार्ग मोक्ष को पा गया मंदिर जी में आओना आओना जी आओना कमला सन परनाथ विराजे आओ भक्त ये करते निश दिन तेरा जाओ सुन्दर प्रवू मेरे गुरू देख नजर रुक जाती है पलक नजपक पाती है मंदिर जी में आओना गोजेज ने ये पावन भूम सुष्टी भूम इसकी कणकण में मेरा आत्मा बसी हुई है ऐसी पावन भूम जहां माता जी ने एक संकर्प लिया था जब तक मैं अपने मुनसुबित नाथ को इस बड़े जहाज मंदिर में जब तक ब्राजमान कर नहीं लूँगी तब तक मैं चैन से भोशन भी नहीं करूँगी गिरहन आहर ग्रहन ने तभी उन्होंने मन से ग्रहन किया जब यहां उन पंच कल्यान बहुत बड़े रूप से उन्होंने करवाया जिसमें सभी अपने भालत वार्ष्णियों का बहुत बड़ा सहयोग्रा ऐसी पावन सुष्टी मेरा बार बार बंदामी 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 सोभाग मल जैन केलवडा मैं 2008 से माताजी से संपर्क हूँ जब से राजस्तान में माताजी आया है केलवडा के आया थे दो दिन हमारे मारे रुके थे जब से मैं इनके संपर्क में हूँ फिर तेरा से तो और सब्सक्राइब करते हैं लेकिन है यह बस की भावना भी बहुत अच्छा दान है किसी को यात्रा कराना यह सब चीजों पर भी ध्यान दें क्योंकि हर कोई गूमना और माता जी ने मुझसे पहली बारे जब मैं इधर आई ती जाजपूर तो माता जी ने मुझसे बोला भी था अब कभी आना तो बस लेके आना पता न Daddy कि मैं खुद भी नहीं बयान माता जी कही आसीरवात है कि मैंने बस लेके आई और सबसे पहले जाजपाई कमपिल ऻी उसके बाद या स्टार्ट किया अब मैं चाहती हो आगे भी ऐसे ही मैं करती रहूं दर्सन कर हरशाई हो जी हो हो जी हो ज़िए हो ज़ए जाने का मन भी नहीं हो रहा है सोचा था हमेसा टीवी में आद्यम से देखते हैं लेकिन आज हकिकत में देखें इतना मन हर्स हो रहा है कि कुछ समाई नहीं रहा है मन में बोले देवा दिये कि जरार स्री मुनिश वरतनाद भगवान की मुनिश वरतनाद भगवान एसा अस्तिजार दे कि हर साल चलो स्वस्तिभाव आरती भगवन की आओ आओ करे गुणगान आरती भगवन की अपने इस माना वभव को सफल बनाने का आपके जीवन में आया है अभूत पूर वावसर स्वस्तिधाम प्रनेत्री परम विदूशी लेखिका भारत गौरव आरिकाश्री स्वस्ति भूशन माताजी की पावन प्रेरना इवं मंगल आशीरवात से बध्यप्रदेश की धन्यधरा परिस्थित सिद्धिक्षेत्र सोनागिर के पवित्र परवत पर बन रहा है भव्याती भव्य सहस्त्र कूट जिनाल है आप अपने व अपनों के नाम से एक प्रतिमा अथवा एक से अधिक प्रतिमाएं विराज मान कर सहस्त्र पुन्ने के भागीदार बने एक प्रतिमा की नियोचावर राशी एक लाख ग्यारा हजार उपै मात्र अपनी स्विकृति प्रदान करने हितू दिये गए नंबरों पर शीघ्र संपर्क करें झाल